नमस्कार, देश और दुनिया की कुछ खास अपडेट्स के साथ मैं निधि हाजिर हूं MP News पर। चलिए खबरों की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले आपको बता दें कि कृषि कानूनों के विरोध में किसानों का आंदोलन आज दूसरे दिन भी जारी है। किसान दिल्ली कूच करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन प्रशासन ने उन्हें हरियाणा पंजाब बॉर्डर पर रोका हुआ है। कल दिल्ली आने की कोशिश कर रहे किसानों ने खूब हंगामा किया। इस दौरान पुलिस से झड़प भी हुई। प्रदर्शन को देखते हुए दिल्ली पुलिस ने दिल्ली सरकार से नौ स्टेडियमों को अस्थायी जेलों में तब्दील करने की अनुमति मांगी है। बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत के बंगले में तोड़फोड़ मामले में BMC का नोटिस बॉम्बे हाईकोर्ट ने रद्द कर दिया है। BMC को इस मामले में बॉम्बे हाईकोर्ट ने कड़ी फटकार लगाई है। बॉम्बे हाईकोर्ट ने कहा है कि BMC ने अधिकारों का दुरुपयोग किया है। साथ ही कोर्ट ने कंगना के बंगले में हुए नुकसान की जांच स्वतंत्र एजेंसी से कराए जाने का आदेश भी दिया है। नुकसान की भरपाई के लिए एजेंसी की रिपोर्ट पर फैसला हाईकोर्ट बाद में सुनाएगा। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से जब इस बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने इस पर कुछ भी कहने से परहेज किया और सिर्फ ये कहा कि कृपया इस मामले को छोड़ दें, मैं इस पर टिप्पणी नहीं करना चाहता, मेरे पास इस बारे में बात करने का समय नहीं है। अगली अपडेट, अगले शैक्षणिक सत्र से आईआईटी और एनआईटी में मातृभाषा में इंजीनियरिंग की पढ़ाई होगी। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक की अध्यक्षता में गुरुवार को एक उच्च स्तरीय बैठक हुई। बैठक के बाद मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि तकनीकी शिक्षा, विशेष रूप से इंजीनियरिंग की शिक्षा मातृभाषा में देने का लाभकारी फैसला लिया गया है और ये सुविधा अगले शैक्षणिक सत्र से छात्रों के लिए उपलब्ध होगी। इसके लिए कुछ आईआईटी और एनआईटी को चुना भी जा रहा है। अगली अपडेट पाकिस्तान से। पाकिस्तान ने एक बार फिर दुनिया के सामने आतंकवाद को लेकर झूठ बोला है। संसद भवन और मुंबई 26/11 के हमलों के मास्टरमाइंड आतंकी हाफिज को अदालत ने 10 साल की जेल की सजा सुनाई है, लेकिन वह अपने घर पर आराम से रह रहा है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हाफिज सईद लाहौर के जौहर टाउन स्थित अपने घर में ठाट से रह रहा है और घर से ही वह अपनी आतंक की फैक्ट्री भी चला रहा है, आतंकियों को निर्देशित भी कर रहा है। बता दें, हाफिज सईद को आधिकारिक रूप से जुलाई 2019 में गिरफ्तार किया गया था। अंत में बात करेंगे कोरोना संक्रमण को लेकर, तो दुनिया के 218 देशों में फैल चुके कोरोना वायरस का प्रकोप थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के पाँच लाख चालीस हजार से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं। वहीं दस हजार नौ सौ तिरपन कोरोना संक्रमितों की मौत भी हुई है। कोरोना से सबसे ज्यादा प्रभावित देशों की लिस्ट में अमेरिका सबसे ऊपर है। सबसे ज्यादा तेजी से मामले अमेरिका में ही बढ़ रहे हैं। अमेरिका में पिछले 24 घंटों में एक लाख आठ हजार से ज्यादा नए केस सामने आए हैं और इसके बाद भारत का नंबर बना हुआ है। तो कोरोना संक्रमण अपनी पूरी रफ्तार पकड़े हुए है। देश और दुनिया की कुछ खास खबरों में फिलहाल इतना ही, लेकिन अन्य खबरें MP News पर लगातार बनी हुई है। धन्यवाद।